अस्सलाम वालेकुम। Today I am going to discuss express sequence tags, जिनको ESTs भी कहा जाता है। Expressed sequence tags है क्या? Genome को स्टडी करने के लिए जो है हाई थ्रूपुट अप्रोचेस यूज़ करनी पड़ती है। तो अब EST क्या है? जब हमने सारे Genome की प्रोफाइलिंग करनी होती है तो हम उनमें से किस चीज़ को सेलेक्ट करते हैं? मोस्टली किस चीज़ की सीक्वेंसिंग की जाती है? Expressed sequence tags की। लेकिन अब ये Expressed sequence tags है क्या? ये शॉर्ट सीक्वेंसेस है जो कि कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए क्लोन से लेते हैं। ठीक है, Expressed sequence tags जो है शॉर्ट सीक्वेंसेस है और ये जो शॉर्ट sequence है ये पूरी लॉन्ग जो जीन है, फुल लेंथ जो Genome है उसको आइडेंटिफाई करता है, कर सकता है। ठीक है, for example express sequence tags जो है ना वो 200 से 400 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं और ऑब्टेन किए जाते हैं 5 एंड 3 एंड दोनों से, यानी दोनों साइड से ऑब्टेन कर सकते हैं और इनकी रेंज जो है 200 से 400 तक इनकी रेंज होती है। अब now with the help of reverse transcriptase enzyme हम कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए की लाइब्रेरीज बना सकते हैं with the help of reverse transcriptase enzyme. Reverse transcriptase enzyme है क्या? जैसा कि रिवर्स है, जिस तरह डीएनए से हम आरएनए बनाते हैं, ठीक है, तो सेम इसी तरह अगर आरएनए से वापस हम डीएनए बनाएं, मीन आरएनए को हम कन्वर्ट करें डीएनए में, तो हमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम यही करता है कि ये आरएनए को कन्वर्ट करता है डीएनए में। ओके, तो हम क्या करते हैं कि ओलिगो प्राइमर्स यूज़ कर लेते हैं जो हाइब्रिडाइज करते हैं पॉली ए टेल मैसेंजर आरएनएस को। उसके बाद हमारे पास मैसेंजर आरएनए से डिफरेंट जो है वो पीसेस बन जाते हैं। ठीक है, मैसेंजर आरएनए से डिफरेंट पीसेस बन जाते हैं डीएनए के। अब डीएनए के जो पीसेस बने हैं हम इनको आपस में जोड़ लेते हैं तो इससे एक दूसरा डीएनए बन जाता है जिसको हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। ठीक है, ओके, अब ESTs को जनरेट करने के लिए हम क्या करते हैं कि जो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए के क्लोन्स हैं ना उनमें से कोई भी रैंडम सिलेक्शन कर लेते हैं। ओके, और किसी भी एंड से सिलेक्शन हो सकती है। अब EST जो है ना उनकी फ्रीक्वेंसी जो है वो हमें रिफ्लेक्ट करेगी abundance of the corresponding messenger RNA in a cell. For example हम कहते हैं कि ये 200 से 400 न्यूक्लियोटाइड्स इस एरिया से कट हो गए, तो इस एरिया का जो मैसेंजर आरएनए होगा फिर वो अबंडेंट होगा, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए उसका बना है तो वही अबंडेंट होगा। एंड एट द एंड वो जो मैसेंजर आरएनए है वो फंक्शन भी वही अबंडेंट करेगा जिसका हमारे पास ये मैसेंजर आरएनए होगा। ठीक है, ओके, EST का एक और बेनिफिट है, वो क्या है कि हम क्लोन्स को रैंडमली सेलेक्ट करते हैं। तो इस तरह रैंडम सिलेक्शन से ये भी हो सकता है कि न्यू जीन हमारे पास डिस्कवर्ड हो जाए। लेकिन कुछ आ, इनके DisAdvantages भी है। वो ये है कि ये जो है ESTs ये लो क्वालिटीज़ के होते हैं क्योंकि ये ख़ुद ब खुद ऑटोमेटिकली जनरेट किए जाते हैं, कोई इनकी वेरिफिकेशन वगैरह नहीं होती, तो ये हो सकता है कि इनमें बहुत ज़्यादा एरर हो। इसके अलावा एम्बिगुअस डिटर्मिनेशन होती है बेसिस की, क्योंकि जब हम सीक्वेंसेस देखते हैं ना तो उसमें आ, सारी सीक्वेंसेस जो है वो नाइट्रोजीनियस बेसिस शो नहीं हो रही होती है, बल्कि समटाइम्स एन एन आ रहा होता है जो कि एरर को रिप्रेजेंट करता है कि यहाँ पे जो बेस था जहाँ पे एरर शो हो रहा है, ठीक है, कि यहाँ पे जो बेस था वो हम आइडेंटिफाई नहीं कर सके, सो दैट्स वाई यहाँ पर जो है एन एन शो हो जाता है जो कि एरर को रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा आर्टिफैक्चुअल स्टॉप कोडान ये क्या है? ये वो कोडान्स है जो जो ह्यूमन ने डेवलप किया है, तो इनमें भी ये एबिलिटीज़ है कि वो भी sequence को जो है स्टॉप कर सकते हैं, आर्टिफैक्चुअल स्टॉप कोडान, ठीक है। इसके अलावा कॉन्टामिनेशन हो सकती है वेक्टर सीक्वेंसेस में, इंट्रॉन्स में, और इंट्रॉन्स जो है आपको पता है कि ये जो नॉन कोडिंग रीजन होते हैं, ठीक है, और आरएनए में भी हो सकता है, माइटोकॉन्ड्रियल आरएनए में भी। और इसके अलावा Expressed sequence tag है ना, वो पार्शियल sequence जीन को रिप्रेजेंट करता है, एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, क्योंकि वो सारी जीन को तो नहीं करता ना, वो शॉर्ट लेंथ आइडेंटिफायर है तो वो सिर्फ जो है पार्शियल sequence जीन को एक्सप्रेस करेगा। इसके अलावा थर्ड एंड पे क्या होता है कि वहाँ पे जीन सीक्वेंसेस जो होती है वो ज़्यादा हैवीली रिप्रेजेंट करती है देन फाइव एंड, क्योंकि जो ओलिगो प्राइमर्स है ना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन जो होती है वो बेसिकली प्राइमर्स होती है विद ओलिगो प्राइमर्स। और अनफॉर्चुनेटली जो थ्री एंड सीक्वेंसेस होती है ना, वहाँ पे सबसे ज़्यादा एरर्स होती है। क्यों अब वहाँ पे क्यों एरर्स होती है? क्योंकि वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होता है, थ्री एंड जो है स्टार्टिंग पॉइंट होता है, तो इसी वजह से वहाँ एरर ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पे लो क्वालिटी सीक्वेंसेस होती है। इसके अलावा EST का एक और प्रॉब्लम क्या है कि काइमेरिक क्लोन्स की प्रेजेंस हो सकती है। काइमेरिक क्या है अब कि एक कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए हमने आ, एक साइड से ऑब्टेन किया, फिर दूसरा हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए उनको हमने जोड़ दिया। अब देखिए ये डीएनए जो है ये बेसिकली दो सोर्सेज से आ गए, ठीक है, एक जो है एक साइड से और दूसरा जो है दूसरे कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए का है, तो ये दोनों आपस में जुड़ गए, मीन काइमेरिक हो गया। और ये सेम नहीं है क्योंकि दोनों अलग अलग सोर्सेज से है। इसके अलावा जो है Eleven percent of complementary DNA वो जो है वो काइमेरिक होता है। इसके अलावा एक और जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इनमें represent highly express abundant transcript. अच्छा, ExpressSequenceTag प्रोफाइलिंग में वो जीन एक्सप्रेस हो रही होती है जो अबंडेंट नहीं होती। जो वीकली एक्सप्रेस जीन होते हैं वो ई एस टीज़ में शो नहीं होती, बल्कि जो हाईली एक्सप्रेस जीन होते हैं वो ई एस टी में शो होंगे, क्योंकि डेफिनेटली जो डोमिनेंट है तो वो शो हो जाएंगे, जो डोमिनेंट नहीं है तो वो ख़ुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे। लेकिन इन सब प्रॉब्लम्स के बावजूद भी ई एस टी को क्यों प्रेफरेंस दी जाती है और ई एस टी क्यों यूज़ किया जाता है? क्योंकि जहाँ इसके इतने सारे DisAdvantages है वहाँ इसके कुछ फ़ायदे भी है जिसकी वजह से ई एस टीज़ को यूज़ किया जाता है। ओके, ESTs library जो होती है उनको इजीली जनरेट किया जा सकता है सेल लाइन से, टिश्यू से एंड डिफरेंट ऑर्गन से। इसके अलावा ESTs फैसिलिटेट कर सकते हैं unique identification of gene from complementary DNA library. हमारे पास एक कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए लाइब्रेरी हमने बना ली, ठीक है। अब अब अगर हमने किसी जीन को आइडेंटिफाई करना है तो हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the help of express sequence tags. Okay, इसके अलावा इंडिविजुअली ExpressSequenceTags में एरर का चांस बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन हम जब ई एस टीज़ को कलेक्ट करते हैं तो हमारे पास बहुत वेरिएबल इंफॉर्मेशंस भी आ जाती है। अब ई एस टी की कलेक्शन का बेहतरीन मेथड कौन सा है कि हम इनकी डेटाबेस बना लेते हैं। अब जीन बैंक के पास भी स्पेशल ESTs databases है जिसको हम कहते हैं डी वी ई एस टी, यानी data bank express sequence tags. इनमें जो है ना ESTs collection for a large number of organism greater than 250 organism. Okay, greater than 250 organisms जो है ना इनका ई एस टी का डेटा यहाँ पे मौजूद है और इसको रेगुलरली अपडेट किया जाता है और वहाँ से हम डेटा को फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी सीक्वेंसेस का रिट्राइवल बहुत इजीली हो सकता है, ठीक है। अच्छा, स्ट्रॉन्ग सिमिलैरिटी, फॉर एग्जांपल हमने कोई काम किया, पास एक sequence है ई एस टी का, वो हमने ले लिया, अब हमने लैब में उसको प्रिपेयर कर लिया, ठीक है। अब हम उसको डेटा बैंक में जमा करवा रहे हैं तो हम देखेंगे हमने जो sequence लिया ई एस टी का वो उस डेटा बैंक में किस जीन के साथ उसकी सिमिलरिटी है, तो जिसके साथ होगी सिमिलरिटी वहाँ पे इस जीन को, जो हमारा जीन है, ठीक है, उस जीन को हम एनोटेट कर देंगे उस डेटाबेस में जिसके साथ उसकी सिमिलरिटी है
कि ये ई एस टी आइडेंटिफायर्स भी इस जीन को रिकॉग्नाइज कर रहा है। ओके, इसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ हो रहा है तो हम इस ई एस टी को भी वहाँ ऐड कर देंगे।
ओके, तो ये था हमारा EST का ओवरव्यू, जिसमें हमने जो है EST के बारे में जाना कि ESTs basically होते क्या है और इनके जो एडवांटेजेस DisAdvantages हैं उनके बारे में, और ये भी कि लाइब्रेरीज़ जब हम बनाते हैं तो उनका क्या फ़ायदा होता है ESTs में, और लाइब्रेरी बनाने के फ़ायदे क्या होते हैं और हम किस तरह से डेटा को एनोटेट करते हैं ESTs के ज़रिए, ठीक है।